नमस्कार मैं आप सभी के साथ हूँ राजीव जा और आप देख रहे हैं उत्रबंगाल एपन सिक्किम का नमबर वन और लीडिंग निवस चैनल एसके लाइव आपका समय एव आपकी ख़़र इस समाचार के प्रस्तूत करता है अब बढ़ते हैं आज की प्रहुक हेडलाइन के तरफ कल से 25 वर्सों बाद सिक्की में एक नए यूग यानि एसकेम सरकार की सुरुवात मेरा अशक बटचार ने कहा कि मंत्री गौतम देव एसज़डिये के बहतर चेर्में अलिपुर्द्वार में यूवक के उपर धरधार हतियार से हमलाय करने का आरोप लगा भाजपा कारिकरता पर मोधी सरकार बंदने तथा राजव बिष्ट के जीतने के प्लेक्षम निक्रीज सिलिड में विजय रैली और CBI ने राजीव कुमार के बिष्ट जारी किया लुकाउट नोटिस अब बढ़ते हैं प्रमखबरों की तरफ हुए स्थार से सिक्किम में 25 वर्सु बाद PS गोले के नेत्रत में सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा युग की सुरुवात राजपाल की मोहर पर कल 10 बजी होगी भविश सपत ग्रहन समारो सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा पार्टी के अध्यक्ष पीएस गोले सिक्किम के छटवे मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं वे कल यानी सोमवार को गैंक्टों के पालजोर स्टेडियम में सपत ग्रहन करेंगे राज्यपाल गंगा प्रसाद उन्हें पद तथा गोपनियता की सपत दिलाएंगे ज्याथों की भरस्ताचार के मामले में एक वर्स की सजा काट चुके पीएस गोले के चुनावर नहीं लरने के कारण उनके मुख्यमंत्री बनने में समयधानिक अर्चने आ रहे थी लेकिन आज राज्यपाल गंगा प्रसाद ने सक्यम विधायक दल की प्रस्ताव को स्विक्रिती देते हुए सभी अर्चनों को हटा दिया है उलेखनी है कि 11 प्रेल को संपन्ध हुए राज्य के 10 वे विधान सभाग चुनाव में सक्यम पार्टी को कुल 17 सीटे मिली थी वटचार ने पत्रिकार समिलन कर कहा कि किसी भी सूरत में विजाई चंदर वर्मन को SGDA चेर्मन बनाना बरदास्त नहीं किया जाएगा साथी कहा कि मंत्री गौतम देव SGDA चेर्मन के रुप में बहतर प्रसासक रहे सकतर्रा जैब는 मिलेगा जाएगा जिए मुलास में बहुतना नहीं का्या जानात चेर्मन मुलो फेले कि बहुतना टाल के बहुतना是的 चेर्मन अनुझधन को बहुतना जाएगां कि और चनला के से एट किई गड отмет है जाएगां, हम उतक्तनों टावत दिक क्राम टावत का विस जने टावता कंपचत कोर दिके लुदा事 हो और वोकी जस दिस फ्तिल सन्सित छावता है विद को ज दने ली गावत देख संद दिक विदायरा को फिख wizard, मैं तेरी सिन अ दिलुदा मलत्वता क्व Всемगझ देख छावता है अलिपुर्द्वार के ढल पलेर कुमारी जान इलाके के एक युवक के उपर धारदार हतियार से हमला करने का आरोप लगा भाजपा कारिकरता पर गंभीरों से घायल उस युवक को अलिपुर्द्वार जिला अस्पताल में भरती करा गया है घायल युवक का नाम रंजन सरकार है रंजन के बड़े भाई स्थानिय त्रनुल कॉंगर्स के कार करता है लेकिन रंजन कोई पार्टी नहीं करता है बताया जा रहा है कि सिलिगुरी से कल रात ही रंजन अपने गाउं वापस आज सुबह ही आया था जिसके बाद रंजन अपने घर के पास ब्रस खरिदने के लिए गया उसे दोरान भाजपा कर्मी ने रंजन के ओपर धारदार हतियार से हमला कर दिया इसको लेकर स्थानी ये पाँच भाजपा कार्टाओं के रुद्ध थाने में शिकायद दर्च कराई गई है वही भाजपा जिला सभापती गंगापुरसाद सर्मा ने इन आरोपों को निराधार बताया है दारजिलिंग लोकसभा सीट पर भाजपा अमिदवायर राजु बिष्ट को रिकॉर्ड जीत मिलने और मोदी जी के दोवारा प्रधान मंतरी बनेने के खुशी में लोकसभा चुनाव परिनाम घोशत होने के चौथे दिन भी सिलिगुड में भाजपा के जीत का जस्न जाड़ी है इसी क्रम में रविवार को सिलिगुडी नगर निगम की पांच वाच्छो नंबर भाजपा मंडल कमीटी के ततोधान में इस दोरान पांच नंबर मंडल अध्यक्ष आदित्य मोदक ने इस विजए रेली का न्यत्र तु किये भाजपा की इस विजए रेली में काफी संक्या में भाजपा नेता वाकार करता हूने हिस्सा लिया विजेरेली सहर के प्रमुख मार्गों की परिक्रमा की इस दोरान भाजपा समर्थक जैस्री राम वा नरेंदर मोदी के जैकारे भी लगाएं। इस दोरान पूरे गाजे बाजा के साथ निकली इसरेली में भाजपा समर्थकों को जीत की खुशी में जोनते हुए भी देखा लोग सभा चुनाओं के बाद पश्चिमंगाल के मालदा जिले में पुलिस ने साथ लाख रुपए के नकली नोटों के साथ नकली नोटों की तसकरी करने वाले गिरोह के मुख्य सरगना को किया गिर अफ्तार मालदा जिले के मालेक चक थाने की पुलिस नमताया की तसकर को रविवार सुबह मानिक चक के इनायकपूर इलाके से दबोचा गया हाला की इस अभियान में तसकर गिरोह के अनिश्रस भागने में काम्याब रहे उसकी तलास में जगा जगा च्छापिमारी की जा रही है पुलिस सूतर के अनुसार तसकर का नाम दिलराम हुसाइन है वह मालदा के कालियाचक थाने के चारी अनन्थपूर इलाके के पीरपूर गाउं करहने वाला है उसके पास से साथ लाख रुपए के नकली नोट बरामत किये गए हैं ये सभी दो हजार रुपए के कुल साड़े 2300 नकली नोट है पुलिस ने मताया कि इस दुरान तसकर गीरोह का एक 19-10 मोटर शाइकल लेकर वहाँ से फरार हो गया पुझतास में पुलिस को पता चला है कि इन नकली नोटोको कालिया चक इलाके में सीमा पार से संग्रहित किया गया था बुले समताया कि इन नोटों को मानिक चक की गंगा नदी के राजमहल घाट से सीमा पार जारखंड भेजने की योजना थी फैलाल हमारे लिए समगा चुका है छोटे से ब्रेक लेने का हम लोटता है इस ब्रेक के बाद गर सपनों का घर है बनाना तो वरिंदावन मार्वल्स ही है ठीकाना जी हाँ अपने ग्राहकों की विविन आउस्सकताओं को पुड़ा करने के लिए उतपादकों और सेवा की एक व्रिस्तरित श्रिंखला वरिंदावन मार्वल्स घर के सजावट सेनिटरी वेर बात पिटिंग से लेकर मार्वल्स स्टाइल्स और ग्रिनाइट उतपादकों की जड़तों के लिए किफायती दामों में एक ही ठीकाना मार्बल्स के मंदिर और मूर्थियों का भंडार इस छेत्र में और कहीं नहीं व्रिंदावन मार्बल्स इस्टन बाइपास रोट सिली गुडी कॉंटेक्ट नमबर 9832832811 कॉंटें ऑन तो एके का अ यद में आड़ियों मार्णा कर दो कि अ झाल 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 झा 3 3 4 0 1 ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत हैं मुक्चमंत्री अमतामर जी के करेबी पुलिस अधिकारी राजीव कुमार की बढ़ी मुश्किले CBI ने जारी किया लुकाउट नोटिस पश्चमंगाल के पुलिस कमिश्नर राजीव कुमार की मुश्किले बढ़ती जा रही है CBI ने राजीव को लुकाउट नोटिस जारी कर दिया है हाली में सारदा चिटफन ममले में उनसे पूछताच की गई थी इसका मतलब यह है कि यदि राजीव कुमार देश से बाहर जाने की कोशिस करते हैं तो उन्हें एरपोर्ट पर रोक दिया जाएगा साथी CBI को सोचित कर दिया जाएगा नोटिस के मुताबिक राजीव अब एक साल तक देश से बाहर नहीं जा सकते हैं ऐसा करने पर इमिग्रेशन अधिकारी उन्हें ततकाल गिरफतार कर CBI को सौप देंगे जानकारी के लिए बता दे कि इमिग्रेशन ब्योरो ग्रह मंतरले के तहद काम करता है गौर तलब है कि सारदा चेटफन घोटाले मामले में गिरफतारी से राहत बढ़ाने की मांग करने वाली राजीव की याचका को सुप्रीम कोट ने खारिच कर दिया था राजीव ने इसके बाद 12.07 की निचली अदरत में अग्रिम जमानत के लिए याचका दायर की थी उसे भी खारिच कर दिया गया था पशिमंगाल के बाकुरा जिले में रविवार सुबह 10.49 मिनट पर भुकंप के हलके जटके महसूस किये गये रिक्टर स्केल पर भुकंप की तीवरता 4.8 मापी गई महस्व विभाग के एक अधिकारी ने बताया कि कही से भी जानमाल के नुक्सान की कोई सूचना नहीं है भुकंप 23.3 डिगरी अक्षांस और 86.9 देशांतर में 10 किलोमेटर की गहराई पर केंदरित था जल्पायगुरी जिले में रविवार के विभिन कारक्रमों के जरिये विद्रोही कवी नेजरूल की 121 वी जनिंती मनाई गई इस दोरान मश्कलाई बाड़ी में इस्थित कवी नेजरूल के आदम कद मूर्ती पर माल यारपन कर उन्हें सद्धान जिली दी गई सिल्पुरी महकमा क्रीरा परिशत कंचन जंगा क्रीरांगन की ओर से आगामी 5 जून से सुपर डिविजन फुटबॉल लिग फिक्स्चत 2019 का होने जा रहा है आयोजन इस बारे में विश्थित जानकारी दी आयोजक करता के सद सुने सिल्पुरी महकमा क्रीरा परिशत परिचली तो सुदिर कोमार मेमोरियाल विनर्स रेखा महित्रो मेमोरियाल डानर्स और मौन्टु भटायाजजी फियर क्रीर ट्रफिट खाला आगामी 5 जून सिल्पुरीर कंचन जंगा स्टेडियाने सुरु हाँ एई खाला है मोट अगारोटी दल अंग्षगन करवे सुपर डिवीशने खाला है जार प्राइज मुल्ण आमरा रेखेची चांपियान पंचाशा जाट्ट्यका जेटा सुदिर कोमार मेमोरियाल ट्रफि रेखा मेमोरियाल डानर्स ट्रफि जेटा आमरा दिच्छी पोची आप तक के लिए इतना ही इसे तरह की तमाम ख़बरों की जानकारें के लिए आप लगातार बनारें हमारे साथ यानि एसके लाइव के साथ आपका समय एवं सिर्फ और सिर्फ आपकी खबर दन्यवाद झाल